आज हम लोग ट्रिगोमेट्री पढ़ने जा रहे हैं। ट्रिगोमेट्री का हम लोग परिभाषा जो देखते हैं तो कह रहा है कि type of mathematics type of mathematics that deal with relation between the sides and angle of triangle. कह रहा है कि गणितज्ञ गणितज्ञ का यह एक भाग है जिसमें हम लोग बताते हैं उसका साइड और एंगल के बीच के संबंध को। दूसरी भाषा स्टैंडर्ड क्लास में जब चली जाइएगा तो कहेगा trigonometry branch of mathematics corner with specific function. कह रहा है कि यह मैथमेटिक्स का ब्रांच है जिसमें स्पेसिफिक फंक्शन इसमें होता है, angle their application of the calculation, angle के रिलेटेड, और इसमें हम लोग उसका अप्लीकेशन करते हैं कैलकुलेट करने के लिए। तो I hope मेरे दोस्त यह समझ गए होंगे। अब कह रहा है आगे की ओर बढ़ेंगे, देखिए इसमें जो है कभी भी अगर आएगा तो वह ट्रिगोमेट्री जो है राइट एंगल के लिए होगा। देखिए राइट एंगल बना दिए, यह राइट एंगल के लिए ही डिफाइंड होगा। ये क्या है आपका right angle triangle, right angle triangle. एक यहाँ पर 90 डिग्री होगा, चाहे कोई भी मतलब कि अगर मान लीजिए इस तरह का एक्यूट बना लिए, अब ट्यूज बना लिए, बट वहाँ पर राइट एंगल बनाना ही पड़ेगा आपको, तभी ही मिल पाएगा। तो इसमें अब आगे बढ़ते हैं मेरे दोस्त कि पहला समझे कि एक राइट एंगल ट्रायंगल होगा ट्रिगोमेट्री को हम लोग समझने के लिए। अब आते हैं इसमें जो होगा आपका हाइपोटेनस हो जाएगा, यह ये आपका बेस, यह आपका हो जाएगा, यह आप बेस ले लिए तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, और जब यह बेस ले लीजिएगा तो यह आपका परपेंडिकुलर हो जाएगा। इसका मतलब कि बेस और परपेंडिकुलर, बेस और परपेंडिकुलर दूसरे को एक्सचेंजर होता है, एक्सचेंज कर सकते हैं हम लोग, है ना, उसके एक्सचेंज हो जाता है। जैसे परपेंडिकुलर आता है, बेस कभी कभी होते, होता है, कभी कभी बेस को हम लोग परपेंडिकुलर लेते हैं और उस क्वेश्चन को बनाते हैं। तो मेरे दोस्त समझ गए होंगे। अब का इसका मतलब कि हम लोग देखते हैं कि इसका रेशियो लेते हैं, क्या ट्रिगोमेट्री का रेशियो। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर अगर कोई बंदा बैठा हुआ है यहाँ पर इस लाइन पर, तो यहाँ से अगर देख रहा है इंक्लाइंड नहीं है तो हो जाएगा, यह होगा साइन लेते हैं, ध्यान देंगे साइन, साइन सी लेंगे तो साइन सी जो हो जाएगा, देखिए साइन के रिलेटेड होगा तो साइन सी तो यहाँ पर हो जाएगा आपका, हिंदी में बोलते हैं तो हिंदी में बोलेंगे तो आपका लंब, तो लंब को हम लोग बोलते हैं परपेंडिकुलर, अब बाई हो जाएगा हाइपोटेनस। उसके बाद कॉस को जो बोलते हैं, कॉस को, कॉस इक्वल टू हो जाएगा आपका बेस बाई हाइपोटेनस।
हो गया मेरे दोस्त। अब टेन जब लेंगे तो टेन सी जो हो जाएगा आपका, टेन सी होगा तो होगा आपका परपेंडिकुलर। देखिए यह आपका हो जाएगा, अगर यहाँ पे बैठा हुआ है तो यह हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर। जैसे कि मान लीजिए जब ए बी सी अगर यहाँ पर बैठकर वह देख रहा है तो इसके लिए परपेंडिकुलर यह हो जाएगा, यह आपका परपेंडिकुलर हो जाएगा, आइए आपका बेस हो जाएगा। तो ये हो जाएगा टेन सी इक्वल टू हो जाएगा परपेंडिकुलर बाई बेस, ये हो जाएगा। अब देखिए यह जो देखिए साइन इक्वल टू हम लोग लिखे, साइन को लिखे हम लोग परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, कॉस के लिखे हम लोग कॉस इक्वल टू हो जाएगा बेस बाई पर हाइपोटेनस, और टेन का हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर बाई बेस। यह तीन गो होता है ट्रिगोमेट्रिक रेशियो। ये रेशियो देखिए अच्छे से देखिए, ये भी साइड है, ये आपका देखिए एक साइड है, ये भी साइड है। अगर यह मीटर में होगा तभी मीटर में, अगर सेंटीमीटर में होगा या तभी सेंटीमीटर में, दोनों कैसा यूनिट कट गया, तो इसको रेशियो इसको हो गया, इसका मतलब कि रेशियो है। तो यह आप समझ में गए कि यह रेशियो है। अब ध्यान देंगे यह एंगल है, सी एक एंगल है, बट यह का एक वैल्यू है, ये क्या हो जाएगा आपका वैल्यू हो जाएगा, यह वैल्यू मिल जाएगा। इसका मतलब कि ये भी एक वैल्यू है, रेशियो एक वैल्यू होता है किसी का। एंगल का जिसके इसका कोई यूनिट नहीं हो पाएगा, बट जैसे मान लें किसी चीज़ पाँच है तो पाँच का यूनिट नहीं हो तो नहीं होता, बट क्या होता है जैसे एंगल होता है तो हम लोग डिग्री लेते हैं, है ना, तो यह आपका डिग्री हो जाएगा। रेडियंट भी मेजर करते हैं, तो यह आपका यहाँ पर आपको डिग्री जो लेंगे ले सकते हैं, बट यहाँ से एक वैल्यू हो गया, ये वैल्यू दे रहा है, इसका मतलब ये भी वैल्यू है, जिससे यह वैल्यू है ये भी वैल्यू है। तो ये देखिए क्योंकि ये भी साइड है ये भी आपको साइड है, और इसका आपको मिल गया तो रेशियो कहलाएगा। ये भी साइड है, ये भी साइड, साइड साइड के रेशियो निकाल डिवाइड करेंगे तो रेशियो आएगा, आया एक वैल्यू आएगा, हमेशा वैल्यू आएगा, मतलब कि मान हो जाएगा फिक्स, इसका कोई ऐसा यूनिट नहीं है। उसी तरह भी इस दोनों बराबर हैं, इसका मतलब कि इसका भी वैल्यू होगा। ये इतना आपको समझ में आना चाहिए। तब समझ में मेरे दोस्तों को बोलेगा कि sine sine theta cos theta है ना, साइन कॉस थीटा और थीटा में क्या अंतर है। साइन कॉस थीटा जिस मान लीजिए इसको अगर साइन कॉस थीटा लिया जाए, इसे साइन साइन थीटा हो गया, आई को थीटा ले लिया जाए तो बोलेंगे यह क्या, तो एक वैल्यू है, यह क्या है, एक मतलब कि एंगल है, इसके एसआई यूनिट है, है ना, इसके पास डिग्री है, है ना, ये डिग्री है, 90 डिग्री 50 डिग्री ऐसे मिलता है, डिग्री हम लिख-, लिखते हैं, है ना, एक यूनिट में आ गई, बट इसका डिग्री वैल्यू कुछ मतलब कि इसका जो वैल्यू केवल है और इसका ऐसा यूनिट नहीं होगा, इसका ऐसा यूनिट नहीं हो जाएगा, नहीं हो पाएगा इसका, इसका एस-, ऐसा यूनिट आपका होगा। यह समझ एक छोटा सा पॉइंट था। और एक आपको साइन जो है, साइन अगर सी लिखे हैं परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, कॉफ जो लिखे, लिखे हैं हम लोग बेस बाय हाइपोटेनस, टेन जो लिखे हैं हम लोग परपेंडिकुलर बाय बेस। देखिए इसका रेसिप्रोकल जो होगा, रेसिप्रोकल, रेसिप्रोकल उल्टा मतलब इनवर्स, तो यह हो जाएगा आपका, यह आपका हो जाएगा कॉसेक, यह पलट जाता है, हाइपोटेनस बाई हो जाएगा आपका परपेंडिकुलर। इसी तरह इसको बदलेंगे तो हो जाएगा सेक, सेक सी, यह हो जाएगा आपका हाइपोटेनस बाई बेस, यह बदल देंगे तो हो जाएगा आपका कॉट, यह हो जाएगा आपका बेस बाई परपेंडिकुलर। तो I hope मेरे दोस्त छः गो यह रेशियो जो है सिक्स रेशियो होता है, सिक्स रेशियो। इसी से हम लोग क्या करें पूरा trigonometry पढ़ेंगे। यही पे इस यही फंक्शन इसके आधार पर पूरा का पूरा जो एक मतलब कि जो मैथमेटिक्स का एक ब्रांच बना हुआ है पूरा इसी पे टिका हुआ है trigonometry, है ना। जितना बनाइए आप ना टेंथ से स्टार्ट हो जाता है, टेंथ बनाइए, इलेवेंथ बनाइए, ट्वेल्थ बनाइए, B S C, M S C, P H D जो भी है आप जो कितना करना है। आई सी आई अगर है आई सी आई बोर्ड से तो उसमें आपको एट क्लास ले स्टार्ट हो जाता है। एट क्लास में आपको दिखाई देने लगता है क्योंकि दो क्लास पीछे क्लास पीछे चलता है, आगे चलता है वह। तो I hope मेरे दोस्त ये बात को समझे होंगे। अब देखिए ध्यान देंगे, इसको हम लोग जानने से कोई अब अथी मतलब कि बेनिफिट नहीं है। जैसे कि मान लीजिए दे दिया आपका साइन थीटा, साइन थीटा का मतलब क्वेश्चन ले रहे हैं तो यह दे दिया four five by four by ले रहे हैं, फोर बाई फाइव। अब कह रहा है कि इसका अदर का लिखना है, other, other ratio right, other ratio right, मतलब कि अदर रेशियो जो है इसका राइट कर रहे हैं। तो अदर रेशियो जब राइट करेंगे इसका, जैसे मान लीजिए साइन जो हो गया आपका फोर बाई फाइव, तो यह फोर बाई फाइव तो हम लोग बोलते हैं परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस। तो पी के मान ले लेंगे हम लोग, देखिए रेशियो है ना, तो रेशियो में कुछ हम लोग मल्टीप्लाई कर देते हैं, के से मल्टीप्लाई कोई बच्चा करता है, कोई एक्स से करता है, जो भी जिसका इरादा करता है। हम इसे कैसे करेंगे तो फोर के हो जाएगा, आई हो जाएगा हाइपोटेनस हो जाएगा आपका फाइव के, फिर रेशियो निकालेंगे तो के के कट जाएगा, कॉमन है ना, ये क्या है, के is common part है, कॉमन पार्ट हो जाएगा, राइट। अब ध्यान देंगे, अब इसको यूज करेंगे पाइथागोरस, पाइथागोरस थ्योरम जब यूज करेंगे तो क्या होता है, वह हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू होता है परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो देखिए इसका जो मान जो निकाल लेंगे यहाँ से, यहाँ से देखिए यह जो मान है आपको हाइपोटेनस दिया था, हाइपोटेनस पाँच के का स्क्वायर दिया, और इसमें जो दिया आपका यह जो है प, आपका परपेंडिकुलर दिया, परपेंडिकुलर का स्क्वायर दे दिया, और यहाँ निकालना आपका बेस का स्क्वायर। तो जो ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटीन के स्क्वायर, और प्लस हो जाएगा बी के, बी स्क्वायर। तो ध्यान देंगे इसको इधर ले जाएंगे तो इधर यहाँ कुछ साइन नहीं है, प्लस में इसका मतलब इधर लाएंगे तो माइनस हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर में से सिक्सटीन के स्क्वायर जाएगा तो बचेगा नाइन के स्क्वायर, नाइन के स्क्वायर का जब रूट अंडर होगा तो थ्री के आ जाएगा, मतलब कि आपका बेस आ गया, यह बेस आ गया। अब बेस जो है बेस के आधार पे मतलब देखिए बेस अगर थ्री आ गया या फोर है, या आपको कितना हो जाएगा फाइव। तो यहाँ से देखिए अब एंगल यहाँ से निकाल लेंगे, यहाँ साइन दिया था, साइन दिया था आपका फोर बाई फाइव, कॉस हो जाएगा आपका, यह होता है आपका परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, ये हो जाएगा आपका बेस बाई हाइपोटेनस। तो बेस यहाँ पर अगर थ्री के है या फाइव के, के के कट जाएगा तो three by five. Cos tan जो हो जाएगा मेरे दोस्त, टेन थीटा जो हो जाएगा ये हो जाएगा परपेंडिकुलर बाई आपको हो जाएगा बेस, परपेंडिकुलर का मान दिया आपका चार के और इसका मान दिया है थ्री के, के के कैंसिल हो जाएगा तो हो जाएगा फोर बाई थ्री। अब देखिए सबका ये रेसिप्रोकल होता है, इसका रेसिप्रोकल जो होता है रेसिप्रोकल, इसका रेसिप्रोकल जो हो जाएगा आपका कॉसेक, जिसको बोलते हैं हम लोग हाइपोटेनस बाई परपेंडिकुलर, मतलब कि पाँच बाई चार। कॉस का हो जाएगा सेक, और सेक होता है हाइपोटेनस बाई बेस, तो हो जाएगा पाँच बाई तीन। और कॉट का हो जाएगा, टेन का हो जाएगा कॉट थीटा, तो हो जाएगा बेस बाई परपेंडिकुलर। तो बे यहाँ पर बेस आपको थ्री के आया है, यह थ्री के के कटा दीजिए, क्योंकि हम वहाँ से डायरेक्ट रेशियो लिखे इसीलिए डायरेक्ट लिख देते, हो जाए फोर के बाई तो हो जाएगा आपका थ्री बाई फोर। यह लिख डायरेक्ट यहाँ पर लिखे थे इसलिए डायरेक्ट लिख दिए थे, के के नहीं कटा पाए थे। तो ये आपका एक, एक मतलब कि सबका रेशियो आपको आ गया यहाँ पर। तो बहुत ईजी था क्वेश्चन। यहाँ से हम लोग को सीख सीखने लगे कि हम लोग को रेशियो मतलब कैसे निकालेंगे, मतलब कि उसका जो दो दिया रहेगा, बेस हाइपोटेनस दिया रहेगा, तो यहाँ से जैसे मान लीजिए यह, यह दे दिया और परपेंडिकुलर दे दिया, बेस दिया परपेंडिकुलर दे दिया, तो हम लोग हाइपोटेनस कैसे निकालेंगे। उसके बाद आपको परपेंडिकुलर दे दिया ओवर, और उसके बाद मतलब कि परपेंडिकुलर हाइपोटेनस दे दिया तो बेस कैसे निकालेंगे। अगर हाइपोटेनस बेस दे दिया तो परपेंडिकुलर कैसे निकाल के सभी बताएंगे। तो यह आपका ट्रिगोमेट्री रेशियो जो होगा, सिक्स ट्रिगोमेट्री रेशियो हम लोगों ने जान गए कि इसका मान क्या का होता है, है ना, आप लोग निश्चित रूप से जान गए होंगे। तो यह जो हो गया आपका ट्रिगोमेट्री रेशियो हुआ। और देखिए इसका जो मान हो जाएगा आपका P by H perpendicular by hypotenuse, इसका जो मान हो जाएगा कॉस का तो हो जाएगा बेस बाई हाइपोटेनस, और टेन का हो जाएगा इसका मान हो जाएगा परपेंडिकुलर बाई बेस। इसका अगर रेसिप्रोकल लेते हैं तो ये, ये हो जाएगा कॉसेक, कॉसेक हो जाएगा आपका हाइपोटेनस बाई परपेंडिकुलर, इसका हो जाएगा सेक इक्वल टू हो जाएगा आपका बे परपेंडि हाइपोटेनस बाई बेस, और ये हो जाएगा आपका कॉट थीटा इक्वल टू हो जाएगा आपका बेस बाई परपेंडिकुलर। यह सिक्स रेशियो जो है आपको मतलब बहुत सारा क्वेश्चन बनाने में मदद करेगा। तो I hope आप समझे होंगे मेरे दोस्तों। आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। लोग कहते हैं बेहतर से बेहतर की तलाश करो, बेहतर से बेहतर की तलाश करो, और मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करो। अगर मिल जाए नदी तो समंदर के तलाश करो। टूट जाते हैं शीशा पत्थर से, टूट जाते हैं शीशा पत्थर से, टूट जाए पत्थर ऐसा शीशा को तलाश करो। तो मेरे दोस्तों आप लोग ऐसा संघर्ष करिए कि आपको हर एक मुकाम आपको आसानी से अचीव हो जाए। जब टूटने लगे हौसला तो बस यह याद रखना, जब टूट जाए टूटने लगे हौसले तो यह याद रखना, बिना मेहनत के हासिल तख्त तो तावा नहीं होते, ढूंढ लाना अंधेरा में ही मंजिल अपनी।
ढूंढ लेना अंधेरा में मंजिल अपनी, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होता। I hope मेरे दोस्तों आप लोग यह बात को समझे होंगे, यह जो भी बताए यह समझे होंगे। अगला जो इसलिए जस्ट आगे जो बढ़ेंगे सेकंड हम लोग स्टेप में जाएंगे तो वो आपको नया वीडियो आएगा। तब तक ले बने रहिए मेरे चैनल पे। जय हिंद।